नमस्कार बच्चों, मैं बजरंग लाल भौतिक विज्ञान की इस कक्षा में आपका स्वागत करता हूं। बच्चों, हम पढ़ रहे हैं हमारी प्यारी बुक Physics और Physics का चैप्टर 14 और जिसका नाम है अर्धचालक इलेक्ट्रॉनिकी, जिसके अंदर पदार्थ, युक्तियाँ तथा सरल परिपथ। भाग 5 में बहुत ही शानदार टॉपिक है p-n संधि अभिलाक्षणिक वक्र। ये एक ऐसा टॉपिक है जो बड़े नंबर के रूप में एग्जाम में आता है और जस्ट इसके बाद का जो वीडियो है वो या ये, ये दोनों एक दूसरे के पूरक है, यानी या तो एग्जाम में ये आ गया तो अगला नहीं, वो आ गया तो ये, ये नहीं, लेकिन हम ब्रह्मा जी नहीं है तो ये भी हो सकता है क्या पता दोनों एक साथ भी आ जाएं, तो इसलिए हमें इतनी बड़ी रिस्क नहीं लेनी है। हमें तो दोनों को ही क्या करना है, शानदार तरीके से दिमाग में फिट करना है, रखना भी नहीं है, फिट करना है। लेकिन अगर आपने पहले वाले वीडियो नहीं देखे तो आप उन्हें जरूर देखें, क्योंकि पीएन का मतलब अगर हमें नहीं पता है तो हम पढ़ने में हमें क्या हो जाएगी, समस्या आ जाएगी। लेकिन हमें पता है क्या कि पीएन में पी होता है पी टाइप अचालक, जिसके अंदर होलो की संख्या, एन टाइप अचालक जिसमें इलेक्ट्रॉनों की संख्या अधिक होती है। और इसी कंसेप्ट बेस हम आगे बढ़ेंगे और बहुत ही आसान सा हमारा टॉपिक है और कोई टेंशन इसमें आपको लेनी नहीं है, लेकिन ध्यान होना चाहिए ओम का नियम। ओम के नियम में क्या होता है, एक होती है वोल्टेज और एक होता है करंट, वी समानुपाती आई होता है और दोनों के बीच में बनता है एक ग्राफ, और ग्राफ होती है हमेशा सीधी रेखा। तो उस वक्त आपको बताया गया था Physics फर्स्ट के अंदर कि ओमी युक्तियाँ, अनओमी युक्तियाँ। ओमी युक्तियाँ वे होती हैं जो ओम के नियम का पालन करती हैं, जिनके अंदर वी आई ग्राफ हमेशा एक सीधी रेखा प्राप्त होती है। अनओमी युक्तियों में वी आई ग्राफ एक सीधी रेखा प्राप्त नहीं होती है, अर्थात ओम के नियम का पालन नहीं करते हैं। एग्जाम्पल में हमने दिया था डायोड ट्रांजिस्टर, तो वो चीज़ आज यहाँ प्रूफ होगी कि डायोड कैसे अनोमी होते हैं, कि ग्राफ सीधी रेखा प्राप्त नहीं होता, क्यों नहीं होता, आज वो हम पढ़ेंगे। और इसी वीडियो के अंदर हम एक प्रैक्टिकल भी है कि p-n संधि से हम अग्र अभिलाक्षणिक वक्र और पश्च अभिलाक्षणिक वक्र एज ए प्रैक्टिकली कैसे प्राप्त करते हैं, उसकी पूरी प्रोसेस आपको यहाँ पढ़ने को मिलेगी। तो बच्चों कॉपी पेन के साथ तैयार हो जाइए, बहुत आसान सा हमारा ये टॉपिक है, समझते हैं इसको। p-n संधि अभिलाक्षणिक वक्र, पहले तो आप ये समझ लीजिए कि अभिलाक्षणिक वक्र किसे कहते हैं। तो आपको दो ही नाम याद रखने हैं, वोल्टेज और करंट, विभवांतर और धारा। वोल्टेज और करंट के मध्य खींचा गया ग्राफ होता है अभिलाक्षणिक वक्र। और p-n संधि की बात कर रहा है तो p-n संधि के लिए वोल्टेज और धारा के मध्य खींचे गए वक्र को ही क्या कहते हैं, p-n संधि का अभिलाक्षणिक वक्र कहते हैं। समझ गए आप? यानी क्या कहना है कि p-n संधि के लिए वोल्टेज और करंट के बीच में जो ग्राफ हम बना रहे हैं वही क्या है, सीधी रेखा नहीं आएगी। जो ग्राफ हम बना रहे हैं वो क्या है, वो p-n संधि का अभिलाक्षणिक वक्र कहलाता है। कितने प्रकार का होता है, दो प्रकार का होता है। पहला प्रकार पढ़ लेते हैं, फिर दूसरा ऑटोमेटिक समझ में आ जाएगा कि क्या प्रोसेस होती है। देखिए इसके अंदर जैसे हमने कहा कि वोल्टेज और धारा, तो देखो वोल्टेज और धारा, लेकिन यहाँ नाम में पहले अगर लिखा हुआ है तो यहाँ भी क्या करेंगे, अगर, यहाँ भी अगर, और वी के आगे यहाँ लगा देंगे एफ, आई के आगे यहाँ लगा देंगे एफ। ओके, तो आई एफ हो गया और वी एफ हो गया, समझ गया आप। एफ का मतलब फॉरवर्ड, तो एफ यहाँ पर किस चीज़ को डिनोट कर रहा है, अगर शब्द को। अगर अभिलाषणीय वक्र के लिए अपन ने अगर बाइस के लिए यहाँ पर एफ यूज में लिया है। तो आपको सीधी सी बात है वी एफ और आई एफ के बीच में जो ग्राफ हम बनाएंगे, इसको हम हिंदी में लिख देंगे ग्राफ को ही क्या कहते हैं, अग्र अभिलाक्षणिक ग्राफ या वक्र कहते हैं। सबसे पहले आता है कि जिस विधि से आप प्राप्त करते हो उसका परिपथ चित्र कहाँ है। मतलब जब सर्किट डायग्राम तो बनाना पड़ेगा ना, जिससे आप ये सब वैल्यूज प्राप्त कर रहे हो। देखिए पी एन संधि की बात की, पहले सबसे पहले ले लो पी एन संधि ले लिया। पी एन संधि में समांतर क्रम में ले जाओ वोल्टमीटर, बिल्कुल कोई दिक्कत नहीं है। श्रेणी क्रम में ले जाओ आप एमीटर, हालांकि यहाँ पर मिली एमीटर होगा। और अब अगर है, अगर का मतलब होता है कि जब पी टाइप को जोड़ना पड़ता है बैटरी के प्लस से, अगर आप पी को जोड़ते हो, पी टाइप को जोड़ते हो प्लस से, एन टाइप को जोड़ते हो बैटरी के माइनस से, तो कौन सी बाइस बनती है, अगर बाइस। और अगर बाइस हमेशा क्या होती है, चालक होती है। और अगर पी टाइप को जोड़ दें किससे, माइनस से, और एन टाइप को जोड़ दें किससे, प्लस से, तो कौन सी बाइस होती है, उत्क्रम या पस बाइस होती है, और हमेशा ये होती है कुचालक। तो देखो ये तो हमारा हो गया सर्किट। देखिए पी एन संधि ले ली काम में, किस में जोड़ोगे, अगर बाइस में, प्लस में, ओके। समांतर क्रम में वोल्टमीटर, श्रेणी क्रम में एमीटर, यहाँ मिली एमीटर है क्योंकि चालक है तो मिली एमीटर, कुचालक है तो माइक्रो एमीटर काम में लेते हैं। और यहाँ एक निशान लगा हुआ है, इसका मतलब ये परिवर्ती है, वेरिएबल है, विभव विभाजक, जिसको आप आवश्यकता अनुसार परिवर्तित कर सकते हैं। पीएन डायोड को अगर बाईस में जोड़ते हैं, बिल्कुल। विभवांतर मापने के लिए पार्श्व क्रम में हमेशा वोल्टमीटर जोड़ते हैं और श्रेणी क्रम में धारा मापने के लिए यहाँ पर मिली एमीटर को जोड़ते हैं। यानी हम केवल परिपथ चित्र की डिटेल्स की बात कर रहे हैं। परिपथ में विभव परिवर्ती जुड़ा हुआ है जो क्या होगा, विभव को चेंज कर सकता है। अब बात करते हैं इसकी क्रियाविधि की, और क्रियाविधि बिल्कुल ही आसान है। मैं आपसे ये पूछता हूँ कि अगर हम मान लीजिए कोई प्रयोग कर रहे हैं और उस प्रयोग में हमारे पास वोल्ट मीटर भी है, एमीटर भी है, और पूरा एक सर्किट जुड़ा हुआ है। तो हम क्या करते हैं, जब इनको जो भी बैटरी करंट जो भी हम देंगे तो हम चाहते हैं कि इससे हमें मान प्राप्त हो जाए। तो जो भी मान होते हैं वो बता देगा वोल्ट मीटर कि भाई ये मान आ रहा है, एमीटर में ये मान आ रहा है, ओके। फिर हम क्या करते हैं, उसको नोट कर लेंगे, ये मान आ गया, ये मान आ गया। लेकिन अब ग्राफ तो केवल एक मान से तो संभव नहीं है, तो ग्राफ के लिए आपको चार पाँच मान बनाने पड़ेंगे। तो चार पाँच मान बनाने पड़ेंगे तो जो करंट है वो आपको क्या लेना होगा, वेरिएबल लेना होगा। जैसे आप धारा नियंत्रक लगा दो, अब धारा नियंत्रक से आप थोड़ा सा पहले एक जीरो पॉइंट एक पर आ जाओ, फिर जीरो पॉइंट दो पर आ जाओ, फिर जीरो पॉइंट तीन, जीरो पॉइंट चार, जीरो पॉइंट पाँच, इस तरीके से आप इसको धारा नियंत्रक से धारा को कंट्रोल करते रहो और इनके मान हम नोट करते रहेंगे, नोट करते रहेंगे। नोट करने के बाद जैसे चार पाँच मान हो जाएंगे, फिर हम क्या करेंगे, हम उसका ग्राफ बना देंगे। तो ग्राफ बनाने के बाद हमें पता लग जाएगा कि इसमें मान किस प्रकार से बढ़े हैं। जैसे अब ओम के नियम की बात करते हैं तो वी समानुपाती आई होता है उसमें, तो हम जब भी मान लेते हैं उसके ये सारे मान लेते हैं और फिर हम ग्राफ बनाते हैं, हमेशा क्या होती है, सीधी रेखा प्राप्त होती है। तो इसका मतलब हम कह सकते हैं कि इसमें प्रत्येक धारा के संगत प्रत्येक विभवांतर का मान क्या आ रहा है, समान अनुपात में प्राप्त हो रहा है। इसलिए ग्राफ भी क्या है भाई, वी अपॉन आई क्या है, कांस्टेंट मिल रहा है, तो ग्राफ क्या है, सीधी रेखा प्राप्त होती है। तो इसी प्रकार से ये होता है कि जब हम पी एन के लिए, पी एन संधि की बात करें, अग्र बायस के लिए वोल्टेज और धारा के लिए प्रयोग करके देखते हैं और उनके मान जब कॉपी में नोट करते हैं तो उपयुक्त प्रायोगिक व्यवस्था से विभव एवं धारा यानी V का मान और I का मान उचित मानों के लिए एक ग्राफ खींचते हैं। तो हम सबसे पहले क्या करते हैं, वो जब मान हम लेते हैं अलग अलग पॉइंट्स के ऊपर, परिवर्ती लगा हुआ है, आपको पता है ये परिवर्ती मतलब अलग अलग वोल्टेज के अकॉर्डिंग हम जो मान है वो जब हम नोट करते हैं तो नोट करने के बाद जो ग्राफ बनता है उसकी बात करते हैं। तो उसमें क्या होता है, उसमें होता है कि प्रारंभ में धीरे धीरे हम वोल्टेज को बढ़ाते हैं तो हम देखते हैं कि धारा का मान तो शून्य है, यानी ग्राफ की बात करें तो कोई फर्क ग्राफ पर नहीं पड़ रहा है, ये ग्राफ ऊपर नहीं उठ रहा, ठीक है। लेकिन सिलिकॉन के लिए 0.7 वोल्ट और जर्मेनियम के लिए 0.3 वोल्ट होने के बाद में क्या होता है, चरघातांकी रूप से वृद्धि हो जाती है। चरघातांकी मतलब देखो पहले कोई फर्क नहीं पड़ रहा है, अब पड़ेगा। यानी जैसे सिलिकॉन के लिए आप कह सकते हैं 0.7 और जर्मेनियम के लिए 0.3 वोल्ट जैसे प्राप्त हो जाएगी, तुरंत क्या होगा, धारा में तीव्रता से परिवर्तन होगा और वो होगा चरघातांकी रूप से। और जिस वोल्टेज पर ये परिवर्तन हो रहा है, जिस वोल्टेज पर ये मान बढ़ रहा है, उसे क्या कहते हैं, उसे निविभव कहते हैं, अर्थात अंतःवोल्टता कहते हैं। बिल्कुल आसान सी बात है, पहले मान बढ़ेगा नहीं, और जैसे जर्मेनियम के लिए 0.3 और सिलिकॉन के लिए 0.7 वोल्टेज आता है तो मान में क्या होती है, चरघातांकी रूप से वृद्धि हो जाती है।
ये ग्राफ लीजिए, ये सिलिकॉन के लिए है तो यहाँ जीरो पॉइंट सेवन से आ गया है, बाकी ग्राफ लगभग क्या रहेगा, यहाँ जीरो रहेगा, और जैसे zero point seven silicon, germanium zero point three, जो भी आप काम में ले रहे हो वहाँ लिख देना आगे, और ये ग्राफ कुछ चरघातांकी रूप से बढ़ जाएगा। ओके, चलो आगे बढ़ते हैं। यहाँ आप ध्यान रखना, ये आपकी क्या है, वी एफ है, और ये आपकी आई एफ हो जाएगी। ये मिली एम्पियर कोटि में है और ये आपके वोल्टेज में है। दूसरा जो ग्राफ है भाई, सीधी सी बात है, अगर ज़्यादा मोस्ट होता है, ये थोड़ा कम मोस्ट है, लेकिन प्रोसेस सेम है। उत्क्रम पश्च अभिलाक्षणिक वक्र, देखिए उसमें अगर वोल्टेज थी, इसमें क्या है, पश्च वोल्टेज है। उसमें अगर धारा थी, इसमें क्या है, पश्च वोल्टेज के बाद में इसमें पश्च धारा है। तो ये वी आर है, ये आई आर है। उसमें एफ लिखा हुआ था, इसमें आर लिखा हुआ है, आर का मतलब रिवर्स। तो अब इनके बीच में जो ग्राफ खींचेंगे तो क्या बन जाएगा, पश्च अभिलाक्षणिक वक्र बन जाता है। परिपथ चित्र की बात करें तो देखो पी एन संधि लेनी है, पी एन संधि को रखना है उत्क्रम बायस में, तो पी को जोड़ना पड़ेगा बैटरी के माइनस से। निशान लगा हुआ है, इसका मतलब ये भी क्या है, परिवर्ती विभव विभाजक है। समांतर क्रम में ही आता है वोल्ट मीटर, और यहाँ पर आ जाएगा माइक्रो एमीटर। अब उस चित्र में इस चित्र में क्या फ़र्क है, हालांकि हमने उसमें प्लस माइनस यहाँ थे, इसमें माइनस प्लस है, या फिर आप इसको बदल दो एन पी, फ़र्क हो जाएगा। भाई आपको केवल बायसीकरण का फ़र्क करना है, यानी पी को उसमें प्लस से जोड़ा गया था, अग्र हो गया। अब पी को किससे जोड़ना है, माइनस से जोड़ना है, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, उत्क्रम या पश्च हो जाएगा। ठीक है, तो ये हो गई इसकी परिपथ की क्रियाविधि, परिपथ चित्र की जो प्रोसेस है वो उसकी बात हो गई है। अब जो आपने लिखा है, जो चित्र में देखा, लिख दीजिए। पी एन को आपने किस में लिया, पश्च या उत्क्रम बायस कह सकते हो। विभवांतर मापने के लिए पार्श्व क्रम में क्या काम में ले रहे हो, वोल्ट मीटर। धारा मापने के लिए श्रेणी क्रम में माइक्रो एमीटर, क्योंकि इसमें सूक्ष्म धारा प्राप्त होती है तो माइक्रो एमीटर काम में लेते हैं। परिपथ में क्या है, विभव परिवर्ती जुड़ा होता है, जिसके अनुसार हम क्या कर सकते हैं, वोल्टेज के मान चेंज कर सकते हैं। उपयुक्त प्रायोगिक व्यवस्था से विभव और धारा के उचित मानों के लिए ग्राफ खींचते हैं, यानी वही पांच मान लेते हैं, वोल्ट मीटर और एमीटर से क्या करते हैं, अलग अलग प्रकार से अलग अलग कंडीशन पर अलग अलग वोल्टेज पर हम उनके अलग अलग मान प्राप्त कर लेते हैं, फिर ग्राफ बनाते हैं। तो उसमें क्या देखते हैं कि प्राय में धीरे धीरे वोल्टेज का मान बढ़ाने पर धारा का मान शून्य होता है। ये तो उसमें भी हुआ था। चेंज क्या है, चेंज ये है कि लेकिन बहुत अधिक वोल्टेज देने पर भी क्या होता है, मान नहीं बढ़ता, और बहुत आगे और चले जाओगे तब जाकर धारा के मान में क्या होती है, एकाएक तीव्रता से क्या हो जाती है, वृद्धि हो जाती है, और वृद्धि हो जाती है, और जिस वोल्टेज पे ये वृद्धि होती है उसे कहते हैं भंजन वोल्टेज, अर्थात ब्रेक डाउन वोल्टेज। जैसे गाड़ी चल रही स्पीड से अचानक ब्रेक लगाए, ठीक उसी प्रकार से वोल्टेज देते रहे देते रहे, लेकिन कोई धारा प्राप्त नहीं हुई, नहीं हुई, वोल्टेज देते रहे देते रहे, सिलिकॉन के लिए चले गए, फिर आप जर्मेनियम के चले गए पच्चीस वोल्ट या पैंतीस वोल्ट, वहाँ आप चले गए, तब जाकर कोई उसमें चेंज हुआ, और वो भी एक साथ, जिससे परिपथ क्या हो सकता है, फॉल्ट भी हो सकता है। तो इसलिए ये क्या हो गया आपकी ब्रेकडाउन वोल्टेज। तो एकाएक क्या होगी, उसमें तीव्रता से वृद्धि हो जाती है। ग्राफ देखिए भाई, पश्च बायस सही है, उत्क्रम बायस में लगा हुआ है, ये टूट गया ग्राफ। पहले कोई मान नहीं था यहाँ पर, लगभग जीरो था और फिर टूट गया एक साथ, तीव्रता से टूट गया। ओके, तो ये हो गया हमारा पश्च अभिलाक्षणिक वक्र। अब इसी से जुड़ा हुआ एक छोटा सा टॉपिक है और बहुत ही शानदार है, क्योंकि ओम के नियम की बात की, वोल्टेज और क्या था करंट, दोनों का अनुपात क्या कहलाता है, प्रतिरोध। तो अब ये भी तो पढ़ना पड़ेगा। नाम है गतिक प्रतिरोध, डायनेमिक रेसिस्टेंस। डायनेमिक रेसिस्टेंस में क्या होता है, वोल्टेज और धारा में क्या हो रहा है, परिवर्तन हो रहा है। भाई ओम के नियम में तो कोई परिवर्तन नहीं होता, इसलिए अपन क्या कहते हैं वी और आई का अनुपात। लेकिन यहाँ हम क्या कहेंगे, डेल्टा वी और डेल्टा आई, और ओम के नियम में केवल वी और आई, यहाँ डेल्टा, तो ये हो गया आर और ये हो जाएगा अपना आर, और ये जो भी अपना ग्राफ होगा उसके अनुसार या तो एफ लगा देंगे या अपन आर लगा देंगे। तो वोल्टेज और धारा में परिवर्तन के अनुपात को गतिक प्रतिरोध कहते हैं। p-n संधि की बात कर रहे हैं तो p-n संधि में वोल्टेज और धारा में परिवर्तन के अनुपात को हम कहते हैं गतिक प्रतिरोध। दो प्रकार का होगा, क्योंकि एक तो अग्र है और एक पश्च या उत्क्रम बायस में आता है। तो देखिए आर एफ, एफ लगा दिया, एफ का मतलब अग्र बायस में है, तो अग्रगतिक प्रतिरोध, अग्र वोल्टता में परिवर्तन अर्थात डेल्टा वी एफ, इसके संगत जो अग्र धारा हमें प्राप्त हो रही है अर्थात डेल्टा आई एफ, दोनों का अनुपात क्या है, आर एफ गतिक प्रतिरोध अग्र वाला कहलाता है। यानी हम जैसे बात करें, जैसे ये ले लिया अपन ने यहाँ पर, यहाँ ले लो आप ये, तो अब ये जो मान है और ये जो मान है, तो एक परिवर्तन यहाँ हो रहा है, एक परिवर्तन यहाँ हो रहा है, तो वोल्टेज में कितना परिवर्तन हो रहा है, धारा में कितना परिवर्तन हो रहा है, उन दोनों का अनुपात ही क्या है, अग्रगतिक प्रतिरोध कहलाता है। ये प्रतिरोध कम होता है, क्यों होता है, क्योंकि अग्र बायस है, और अग्र बायस क्या होती है, चालक होती है, चालक होती है मतलब करंट आता है, करंट आता है इसका मतलब बाधा, रुकावट, प्रतिरोध क्या होता है, कम होता है। इसका मान एक ओम से सौ ओम के मध्य होता है। हो गया, ये आपका हो गया अग्रगतिक प्रतिरोध। इसका दूसरा भाई है पश्च या उत्क्रम गतिक प्रतिरोध, यहाँ हमें लिखना है आर, यहाँ आर आएगा, आर आर। इसके में क्या होगा, पश्च वोल्टता में परिवर्तन या उत्क्रम वोल्टता में परिवर्तन, और इसके संगत पश्च धारा। तो इसमें अग्र धारा थी, इसमें पश्च धारा है, तो delta V R delta I R, दोनों में क्या है, परिवर्तन। भाई परिवर्तन लिखना चाहो लिख देना आगे, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, लेकिन मेन चीज़ हमारे क्या है, फॉर्मूला, क्योंकि न्यूमेरिकल यहीं से आते हैं, डेल्टा वी आर बटा डेल्टा आई आर, तो यहाँ आ जाएगा आर आर. तो ग्राफ की बात करें फिर से वही, ये लीजिए, और ये लीजिए, तो ये परिवर्तन, ये परिवर्तन, दोनों का अनुपात क्या हो गया, दोनों का अनुपात, परिवर्तनों का अनुपात वो हो गया उत्क्रम पश्च गतिक प्रतिरोध। ये प्रतिरोध क्या होता है, उच्च होता है, क्योंकि उत्क्रम बायस क्या होती है, उत्क्रम बायस कुचालक होती है। इसका मान एक ओम से दस की घात छः ओम तक होता है। भाई कुचालक होती है तो करंट आएगा नहीं, करंट नहीं आएगा इसका मतलब वहाँ पर रुकावट, बाधा, प्रतिरोध क्या है, बहुत अधिक है। अब इससे जुड़ी हुई कुछ परिभाषाएं हैं, उनको हम जल्दी से पढ़ लेते हैं, समस्या आपकी आएगी नहीं। क्यों? क्योंकि उत्क्रम बायस के अंदर एक वोल्टेज ऐसी प्राप्त होती है जहाँ से धारा का मान में तीव्रता से एकाएक वृद्धि हो जाती है और वो क्या होती है, भंजन वोल्टेज, और उसी से संबंधित ये बातें। जब उत्क्रम बायस के लिए परिपथ में निश्चित वोल्टता से अधिक वोल्टता देने पर परिपथ में धारा के मान में तीव्रता से वृद्धि होती है तो उस निश्चित वोल्टता को क्या कहते हैं, भंजन वोल्टता कहते हैं। और इस प्रक्रिया को क्योंकि उत्क्रम बायस में होती है इसलिए इसका नाम है उत्क्रम भंजन। उत्क्रम भंजन दो प्रकार का होता है जो परीक्षा में भी आ चुका है। पहला प्रकार है जेनर भंजन। जब परिपथ में उत्क्रम वोल्टेज को बढ़ाते हैं तब संधि बिंदु पर विद्युत क्षेत्र का मान बढ़ता है, क्योंकि आप वोल्टेज क्या कर रहे हो, बढ़ाते जा रहे हो, बढ़ाते हो, फिर जाकर लास्ट में जाकर एक वोल्टेज पर मान टूटता है। लेकिन अब आप उसको भी आगे और बढ़ा रहे हो तो उसको और आगे बढ़ा रहे हो तो विद्युत क्षेत्र का मान बढ़ जाएगा और एक ऐसी स्थिति प्राप्त हो जाएगी जहां पर विद्युत क्षेत्र का मान इतना अधिक हो जाता है कि उपसहसंयोजक बंध टूट जाते हैं, टूट जाएगा तो आवेश वाहक और होलो की संख्या, इलेक्ट्रॉन और होलो दोनों की संख्या बहुत अधिक हो जाएगी, क्योंकि आप तो वोल्टेज देते जा रहे हो, देते जा रहे हो, देते जा रहे हो, जिससे परिपथ में धारा के मान में क्या होती है, तीव्रता से वृद्धि होती है। इस घटना को जेनर भंजन कहते हैं। समझ गए? एवलांशी भंजन बिल्कुल शांत भंजन है। उच्च उत्क्रम वोल्टेज पर हाई वोल्टेज दे दिया आपने, उस वक्त जो अल्प आवेश वाहक है वो भी क्या करते हैं, अपने वेग को क्या करते हैं, बढ़ जाता है, वेग को बढ़ा लेते हैं, वेग बढ़ जाता है, जिससे ये उपसहसंयोजक बंधों को तोड़ देते हैं, वह परिपथ में धारा प्रवाह होता है। इस प्रक्रिया को एवलांशी भंजन कहते हैं। जैसे आपको पता है कुचालक पदार्थ है। अब हम बात करते हैं जैसे वर्जित ऊर्जा अंतराल की, कि कुचालक पदार्थों में संयोजी बैंड और चालन बैंड के मध्य इतना अंतराल इतना अधिक होता है कि इलेक्ट्रॉन पहुंच नहीं पाते। लेकिन फिर हमने ये भी कहा था कि बहुत अधिक ताप देने पर कुछ संख्या में, बहुत ही कम संख्या में इलेक्ट्रॉन पहुंच जाते हैं, थोड़ी सी धारा उसमें आ जाती है। तो कुछ ऐसा ही है कि जब आ, क्या बोलते हैं, बहुसंख्यक अपनी चरम सीमा पर है, तब अल्पसंख्यक को भी तो ताप मिल रहा है, तो वो भी क्या करते हैं, एक परिपथ में धारा का प्रवाह कर देते हैं और उसे कहते हैं अपन एवलांशी भंजन कहते हैं। अब किताब का एक एग्जाम्पल है, सोल्व कर लेते हैं कि किसी सिलिकॉन डायोड वी आई, भाई अनोमी है, अनोमी तभी तो ही है, के लिए वी आई अभिलाक्षणिक चित्र में दर्शाया गया है। अगर आपको कॉमन पूछे कि p-n संधि अभिलाक्षणिक वक्र बनाइए तो आपको ये वक्र बनाना है, और इसको तोड़ देना आप आगे, हालांकि इसमें तोड़ा होने उसमें आगे टूट जाएगा। तो डायोड का प्रतिरोध हमें दिया गया है, दोनों मान हमें पूछा है, डायोड का प्रतिरोध दिया नहीं गया है, हमें परिकलित करना है और इन वैल्यूज पर क्या करना है, परिकलित करना है। तो ग्राफ की आवश्यकता पड़ेगी, ग्राफ हमारे पास यहाँ भी लग गया। तो देखिए आईडी 15, तो करंट की बात करो पहले, 15 मिली एम्पियर के लिए इसके दोनों और दो बिंदु आई बराबर 10 हैं और आई बराबर 20 है, 10 और 20, 10 के अकॉर्डिंग 0.7, 20 के अकॉर्डिंग 0.8। ओके, अब 10 के अकॉर्डिंग कितनी है, 0.7 है, 20 के अकॉर्डिंग 0.8 है। तो डेल्टा वी कितना हो जाएगा, 0.8 माइनस 0.7, डेल्टा आई कितना हो जाएगा, 20 माइनस 10, और मिली एम्पियर कोटि की है तो मिली क्या होता है, 10 के माइनस तीन होता है, तो ये आ गया 0.1 गुणा दस की घात तीन बटा दस। ये अपन सोल्व कर देंगे, ये सोल्व कर देंगे और हमारा आंसर यहाँ से प्राप्त हो जाएगा। कितना आएगा भाई, 10 से आप इसको सोल्व करोगे क्या आ गया, 10 की घात 2 आ गया, और 100 को क्या कर देंगे, 0.1 से गुणा कर देंगे, क्या आ जाएगा, 10 आ जाएगा। और पूछा क्या था इसने, आर डी एफ, तो ये क्या हो जाएगा, इसका मात्रक 10 ओम हो जाएगा। ओके, अ, चलो आगे बढ़ते हैं और आगे बढ़ते हैं, इसको सॉल्व करते हैं। दूसरे क्वेश्चन को, क्वेश्चन एक बार पढ़ लेते हैं। माइनस दस वोल्ट पर, चलो तो माइनस दस वोल्ट पर देखें, माइनस दस वोल्ट पर धारा कितनी है, 1 माइक्रो एम्पियर। चलो बात करते हैं माइनस दस वोल्ट पर धारा कितनी है, 1 माइक्रो एम्पियर। फिर से वही, आ, वी अपॉन आई, तो वी कितना है, 10 है, ये हो गया 1 गुणा दस के माइनस छः हो गया। सेल करते हैं, ऊपर जाएगा दस की सात ओम हो जाएगा। तो, तो इस प्रकार से हमने बहुत ही आसान सा टॉपिक आसानी से पढ़ लिया, p-n संधि अभिलाक्षणिक वक्र। और बहुत ही शानदार टॉपिक थे और अगली वीडियो में सबसे शानदार टॉपिक आने वाला है जिसका नाम है दिष्टकारी। तो बच्चों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।